नमस्कार दोस्तों, स्टडी विथ मस्ती चैनल पर आप सभी लोग का स्वागत है। और हम लोग देखेंगे भैया फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया भारतीय खाद्य निगम में भैया अधिकारी बनने का मौका आया है। जो लोग अ, अ, इसकी डिग्री क्वालिफिकेशन रख रहे हैं इसको चूकने न दे भैया। अधिकारी की सीट कम ही आती है, ठीक है ना। चलिए ये लोग देखिए, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, एडवर्टाइजमेंट संख्या एक इक्कीस का है। चलिए देखते हैं किसकी कितनी सीट आई है, आराम से देखते हैं। जितना हम बता दें उतना देख लीजिएगा और बाकी के भैया फार्म भरने से पहले कंप्लीट जरूर देख लीजिएगा, ठीक है ना। नोटिफिकेशन अपने अनुसार भैया सबकी अलग अलग रिक्वायरमेंट है, जनरल चीज़ें कुछ ही होती हैं। तो चलिए देखिए, assistant general manager, assistant general manager का कितना है सीट, टोटल सीट आई है भैया तीस सीट आई है। ये बाइफर्केशन है भैया, देख रहे हैं ना, साठ हज़ार से लेकर एक लाख अस्सी हज़ार तक आपको तनख्वाह मिल सकती है इसमें, ठीक है ना। और ये टोटल सीट किसकी कितनी है, तीस। और देखिए एस टी एस सी की सीट कितनी है, तीन, एस टी की तीन और ओ बी सी की नौ और ई डब्ल्यू एस का तीन और ये जन अनरिजर्व माने जनरल का बारह हो गया। और मैक्सिमम एज लिमिट भैया तीस होना चाहिए। चलिए इसी प्रकार से हम लोग और देख लेते हैं। असिस्टेंट जनरल मैनेजर ये टेक्निकल का है भैया, इसमें <clears throat> कितनी सीट है, सत्ताईस सीट है। और ये सब देख लीजिएगा, इसमें अट्ठाईस होना चाहिए आपकी उम्र। इसी तरह से बाईस आठ। मेरा उद्देश्य होता है आपको बताने के भैया कि आप जान जाएं कि भर्ती आ गई है, कुछ चीज़ें बेसिक डिटेल, और फार्म भरने से पहले आप लोग कंप्लीट नोटिफिकेशन जरूर देख लिया करिए। चलिए आगे चलते हैं। मेडिकल ऑफिसर की सीट कितनी है भैया, दो ठो है, पैंतीस। और टोटल सीट कितनी है, एटी नाइन। मैं पहले से ही मार्क कर लिया हूँ कि क्या क्या आपको बताना है, ठीक है ना भैया। नहीं तो पचास पन्ने के नोटिफिकेशन को पाँच पन पाँच मिनट में कैसे समेटा जा सकता है, और पाँच घंटे का अगर हम वीडियो बना देंगे तो आप लोग देखेंगे भी नहीं। चलिए तो भैया सीट भैया वेरी कर सकती है, घट बढ़ सकती है, ठीक है ना। चलिए आगे देख लेते हैं। ये फिजिकल रिक्वायरमेंट है भैया, ठीक है ना, कि कौन कौन लोग किस किस प्रकार के पद के लिए एलिजिबल हैं। तो इसका अब्रिविएशन नीचे लिखा होता है, बढ़िया से आप देख लेंगे, ठीक है ना। भैया मैनेजर बनाएगा, डॉक्टर बनाएगा, मेडिकल ऑफिसर बनाएगा, तो वहाँ पर आप एक हाथ नहीं रहेगा तो फिर भी काम चलेगा, ठीक है ना। ये सेना की भर्ती नहीं है कि आपको वहाँ पर पूरा मेडिकली फिट रहना जरूरी है। मेडिकली फिट रहने का मतलब कि हाथ पैर नहीं रहेगा तो फिर भी काम चलेगा, ये सब अधिकारी की। और ये दिया भैया कि यस का मतलब सीटिंग, एस टी का मतलब स्टैंडिंग, ये सब चीज़ प्रोसीजर आपको रहना चाहिए, ठीक है ना। तो हम लोग आगे देखेंगे। और ये देखिए क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस भैया ये किस किस डेट तक आपके पास होना चाहिए, एक एक दो हज़ार इक्कीस तक होना चाहिए, ठीक है ना। असिस्टेंट जनरल मैनेजर के लिए आपको पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए विथ मिनिमम 55%, पचपन परसेंट होना चाहिए। और या लाख डिग्री या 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 करके जो लिखा हुआ है आप इस सब चीज़ को देख लेंगे।
चलिए, तो असिस्टेंट जनरल मैनेजर टेक्निकल के लिए क्या होना चाहिए, बीएससी इन एग्रीकल्चर पचपन परसेंट, और सभी लोग ये डिटेल में देख लेंगे। मैं आपको बता चुका हूँ कि पचपन पर पचास पेज को कैसे भैया पाँच मिनट में सबमिट कर सकते, इसीलिए मैं आपका कम से कम समय हम बर्बाद करें, इसलिए क्या किए हम पहले से मार्क कर लें कि कहाँ कहाँ आपको बताना है जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। असिस्टेंट जनरल मैनेजर अकाउंट्स का भैया ये हो गया, और ये असिस्टेंट जनरल मैनेजर ला हो गया। तो ये सब देख लीजिए, हम आपको लेकर चलेंगे जो भी महत्वपूर्ण बातें हैं भैया, ये सब चीज़ें आपके पास एक एक दो हज़ार इक्कीस को होना चाहिए। और भैया एस सी एस टी को पाँच वर्ष का छूट मिलेगा उम्र में, और ओ बी सी को तीन वर्ष का छूट मिलेगा, ठीक है ना। चलिए आगे चलते हैं, ऐसे ही देखते जाइए। हम जो चीज़ जरूरी चीज़ है भैया मार्क कर लिए हैं। टेस्ट कैसा होगा भैया, ऑनलाइन टेस्ट होगा, ठीक है ना। और ऑनलाइन टेस्ट का ये पैटर्न दिया हो कि किस में किस में क्या पूछेगा। Assistant general manager general administration में भैया पूछेगा, इसका पोस्ट कोड ए है, और <clears throat> नंबर ऑफ क्वेश्चन एक सौ अस्सी होंगे, समय आपको ढाई घंटा मिलेगा, और ये चीज़ आपसे पूछा जाएगा। रीजनिंग पूछा जाएगा पैंतालीस क्वेश्चन, जनरल अवेयरनेस पैंतालीस question, ethics management and ethics पैंतालीस क्वेश्चन रहेगा, एग्रीकल्चर ये सब भैया रहेगा पैंतालीस क्वेश्चन, इकोनॉमी। चलिए चार सेक्शन रहेंगे, आगे बढ़ लीजिए। ये पोस्ट कोड बी में पूछेगा, बी सी डी और ई, इन तीनों का भैया क्या है, सेम है, सबके लिए एक सौ अस्सी क्वेश्चन, ढाई ढाई घंटा, और ये सब चीज़ पूछा जाएगा। चलिए और भी भैया आगे बहुत बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, ये सब देखते रहिएगा। यहाँ पर लिखा है भैया कि नो निगेटिव मार्किंग, इसमें भैया ये जो पद दिया है इन सभी में निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, आइए देख लेते हैं। मैं पहले से मार्क कर रखा हूँ कि आपको क्या क्या बताना है। तो भैया ये आपका परीक्षा सेंटर्स कहाँ होंगे। कई लोग सहूलियत के अनुसार भैया देखते हैं कि परीक्षा सेंटर हमारे नज़दीक है कि नहीं है, जब नज़दीक रहता है तो भरते हैं। अब मान ली कि भाई <clears throat> Andaman Nicobar कौन परीक्षा देने जाएगा, तो यही दिया भैया कि कौन से प्रदेश में कौन कौन से परीक्षा सेंटर रहेंगे, ठीक है ना। बिहार में पटना रहेगा, छत्तीसगढ़ में रायपुर रहेगा, लगभग हर एक राज्य की राजधानी है, ठीक है ना। और <clears throat> अगर ज़्यादा होगा तो ज़्यादा भी हो सकता है। आप देखिए भैया उत्तर प्रदेश वाले लखनऊ देख सकते हैं, ठीक है ना। तो ये है एग्जाम सेंटर्स। और चलिए आगे चलते हैं। भैया फीस लेगा एक हज़ार रुपया, ठीक है ना, फीस लेगा एक हज़ार रुपया। जो अधिकारी अधिकारी की पोस्ट आती है इस तरह से जो डिपार्टमेंटल निकालते हैं, तो उसमें ये होता है भैया कि सीट कम रहती है, कम लोग अप्लाई करते हैं, इसलिए खर्च को वहन करने के लिए भैया मेंटेन करने के लिए क्या करते हैं, फीस ज़्यादा रख देते हैं। तो इसलिए बढ़िया से तैयारी करिए। अब देखिए भैया एप्लीकेशन फीस माने फीस जो आप कब कब से कब तक कर सकते हैं, तो एक से इकतीस तक मार्च में। चलिए आगे चलते हैं। एक जगह पूरा डेट दिया हुआ भैया कि कब कब आपको लास्ट डेट क्या क्या कैसे है। ये है टेंटेटिव शेड्यूल भैया, ठीक है ना। एक से लेके इकतीस मार्च तक आप फार्म भर सकते हैं, ठीक है ना। और एडमिट कार्ड आएगा भैया, ऑलवे कॉल लेटर्स आपको कब, परीक्षा से दस दिन पहले। और भैया डेट ऑफ ऑनलाइन टेस्ट कब होगा, मई और जून संभावित है भैया, टेंटेटिव, ठीक है ना। तो इतना आपको बताना था। और भैया फार्म भरने से पहले नोटिफिकेशन को अच्छे से देख लीजिएगा। तो चलिए इतना ही बताना था, मिलते हैं, धन्यवाद।